इंसान की असली साधना खुद को बदलने में है। भीतर की अनसुलझी उलझनों को सुलझाना, भीतर के आक्रोश और उद्वेगों को शांत करना, ये अपने आप में एक साधना है। साधना का मतलब है सजगता, अवेयरनेस। आज हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि इंसान की आदतें ही इंसान का भविष्य तय करती है। हो सकता है कि आपने अपनी पुरानी किताबों से यह समझ रखा हो कि इंसान का भाग्य इंसान का भविष्य तय करता है, पर आज हम ये समझने का प्रयास करेंगे कि इंसान का भाग्य, इंसान की आदतें ही इंसान का भाग्य बनाती है और इंसान की आदतें ही इंसान का भविष्य बनाती है, तय करती है। केवल आप इस बात को सोचिए कि जब इंसान की बुरी आदतें इंसान का भविष्य बिगाड़ सकती हैं तो इंसान की अच्छी आदतें इंसान का भविष्य उज्जवल क्यों नहीं बना सकती। जब शराब जब शराब इंसान का भविष्य बिगाड़ सकती है तो जूस इंसान का भविष्य अच्छा क्यों नहीं कर सकता। जब गुटखा इंसान के स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर सकता है तो हमारे द्वारा पिया गया गाय का दूध हमारी हेल्थ को अच्छा बनाने में हमारी मदद क्यों नहीं कर सकता। हम लोगों ने अगर जागरूकता नहीं बढ़ती है तो इस बात के लिए जागरूकता नहीं बढ़ती है कि हम लोग हमारे जीवन में अच्छी आदतों को डेवलप करें, उसके बीज बोएं और अच्छी आदतें कोई बुढ़ापे में बोई जाती हो ये जरूरी नहीं है, बल्कि बचपन से ही अगर ये आदतें बो दी जाएं तो भविष्य हमारा उज्जवल बनता है। आज सुबह ही करीब छह बजे अपनी ही एक अंतेवासी साधक गोपाल जी फोफलिया उपस्थित हुए और कहने लगे, गुरुदेव मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि मैं अपने बच्चों को कैसे ठीक करूं।
बच्चों में इतनी ज्यादा मोबाइल की आदत पड़ गई है कि वे मां-बाप का कहना मानने को तैयार ही नहीं होते। अब 24 घंटे तो अपने बच्चों के पास बैठा नहीं जा सकता। जैसे ही हम इधर उधर होते हैं, बच्चे फिर मोबाइल लेकर के बैठ जाते हैं। मोबाइल पर अगर वे ज्ञान की बातें तलाश करें तब तो बात समझ में आती है, पर मोबाइल पर वो केवल गेम खेलते हैं, मोबाइल पर वो केवल कार्टून देखते हैं, इसके अलावा वो मोबाइल पर टाइम पास करने के अलावा और कुछ नहीं करते। तो कहने लगे गुरुदेव, अगर यही मनुष्य समाज के साथ आदत जुड़ी हुई रही मोबाइल की, तो आने वाला भविष्य ऐसा हो जाएगा कि बच्चों की बुद्धि जाम हो जाएगी अंदर से, जैसे लोहे को जंग लगता है ऐसे ही हमारे माइंड को जंग लग जाएगा। ऐसा देखते भी हैं हम कि लोग अगर अपने बच्चों के साथ, पोते पोतियों के साथ अगर हमारे पास भी आए हैं, तो आप समझ लीजिए कि दादा दादी, बेटा बेटी, बहुएं, ये सब तो बैठकर हमारे पास हो सकता है, गुरुजनों के सानिध्य में बैठकर कोई ज्ञान वार्ता कर रहे हों, कोई जीवन के लिए उजाला ले रहे हों, पर छोटे बच्चे वो क्या करते हैं? जिद करते हैं, मम्मी पापा के आगे सामने जाकर रोने लगते हैं। मम्मी पापा भी सोचते हैं कि कम से कम इनके चक्कर में हम तो गुरुजनों के सानिध्य से वंचित न रहें, उनको मोबाइल पकड़ा देते हैं और बच्चे मोबाइल लेकर के अब घंटा, दो घंटा, चार घंटा कब पूरे होते हैं उनको पता भी नहीं चल पाता। हमने एक ऐसी आदत डाल दी है जिस आदत ने अब आने वाली पीढ़ी को गुमराह किया है। ये कौन सी आदत है हमारी? बैड हैबिट है या गुड हैबिट है? बैड हैबिट है। आजकल जब कभी यह सुनने को मिलता है कि 5 साल, 7 साल, 10 साल, 15 साल की बच्ची के साथ रैप कर दिया गया, बलात्कार कर दिया गया, तब यह विचार करने के लिए मजबूर हो जाते हैं कि हम किस तरफ जा रहे हैं। और एक भले चंगे समझदार लोग और एक 8 साल की बच्ची, 10 साल की बच्ची के साथ रैप करने के लिए तत्पर हो जाते हैं। अगर ये स्थिति रही तो बच्चे को गोद में भी किसी दूसरे आदमी के देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए, ये भी अपने आप में एक प्रश्नवाचक चिन्ह बन जाएगा।
अब अगर ये रैप, ये बलात्कार, ये सब आ रही है चीजें, और ये सब चीजें आ रही है हमारी गलत आदतों के कारण। आज के 10 साल के बच्चे को मोबाइल पर उसे सभी तरह के दृश्य आराम से देखने को मिल जाते हैं, फेसबुक पर, यूट्यूब पर। तो फिर अब हमें यह देखना पड़ेगा कि हम लोग किस तरफ जा रहे हैं। हमें अपने जीवन में ऐसी गुड हैबिट्स डालनी पड़ेगी जो हैबिट्स हमारे जीवन को ऊंचा उठाए। फिर कहूंगा, इंसान की आदतें इंसान का भविष्य तय करती है। अच्छी आदतों का मालिक कभी भी गरीब नहीं रह सकता। अच्छी आदतों का मालिक कभी भी तनावग्रस्त नहीं हो सकता। अच्छी आदतों का मालिक कभी भी जेल में जाने का, अपराध का काम कभी कर ही नहीं सकता। इसलिए अपने बच्चों को पढ़ाओ जरूर, पर उन्हें केवल किताबों का कीड़ा मत बनाओ, उन्हें के जीवन में अच्छी आदतों को लाने का काम जरूर करो। और यह दायित्व एक मां-बाप का है। विद्यालय में तो वे केवल पाठ्य पुस्तकें पढ़कर आ सकते हैं, पर अच्छी आदतों के बीज तो मां-बाप ही बो सकते हैं। इसलिए इंसान का पहला गुरु टीचर नहीं है, बल्कि जन्म देने वाले माता और पिता हैं। स्कूल में तो फिर भी बच्चा 6 घंटे, 5 घंटे, 8 घंटे रहता होगा, बाकी के 16 घंटे तो आदमी मां-बाप के पास ही रहता है। इसलिए मैं जागरूक करना चाहूंगा, अच्छी आदतें बो। अच्छी आदतें इंसान का भविष्य बनाती है। बुरी आदत जब भविष्य बिगाड़ सकती है तो अच्छी आदत भविष्य क्यों नहीं बना सकती? हम्म? बात समझ में आ रही है? अंडरलाइन कर रहे हैं, बोल्ड कीजिए। टुडे एंड नाउ, आज और अभी, आज और अभी, आज से ही हम हमारे जीवन के प्रति जागरूक होते हैं। अगर आपको कठोर होना पड़े तो कठोर बनिए, किसी तरह का सेक्रीफाइस करना पड़े तो सेक्रीफाइस कीजिए, त्याग करना पड़े तो त्याग कीजिए, मगर बुरी आदतों को हटाने के लिए अच्छी आदतों के बीज आज से ही बो लीजिए। मुझे याद है कि जब मैं छोटा बच्चा था तो मेरी मां गुरुजनों के प्रवचन सुनने के लिए प्रतिदिन जाती थी सत्संग में, और जब वापस लौटकर आती थी तो दोपहर में जब खाली बैठी होती थी तो हम बच्चों को वो कहानियां सुनाया करती थी कि आज महाराज जी ने ये कहा, आज महाराज साहब ने ये कहा, आज गुरु जी ने ये कहा। तो वो कहानियों के रूप में ही सही, लेकिन हमें अच्छी-अच्छी बातें सुनाती थी। वो अच्छी बातें जो मां सुनाती थी उनके बीज हमारे भीतर जिंदगी भर पल्लवित रहे, पुष्पित रहे, फल देते रहे। वो आज भी हमारे काम आती हैं। अब होता यह है, दादा दादी पास में है ही नहीं, बेटे ने चार किताबें ज्यादा क्या पढ़ ली, दो पैसे ज्यादा क्या कमाने लग गया, कोई बेटा अब मां बाप के पास रहना चाहता ही नहीं है। अब आजादी इतनी मिलने लग गई है लोगों को कि अब कोई भी बेटा मां बाप का नहीं रहा, हर बेटा अपनी बीवी का हो गया। हमने देख लो, हमने धन में तो तरक्की की है, शिक्षा में तो तरक्की की है, पर जीवन के निर्माण के बारे में हम पिछड़ गए हैं। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा? मैं कहूंगा अच्छी आदतें, गुड हैबिट। बचपन में स्कूल की किताबों में लिखा जाता था वेरी गुड, कितना अच्छा लगता था। तो अब यही वेरी गुड अपने आप के साथ लिखो, घर वाले भी कह सके साहब मेरा बच्चा बहुत महान है, परिवार के लोग भी कह सके साहब हमारे चाचा बहुत महान हैं, बड़े सफल व्यक्ति हैं। हम लोगों ने सफलता का मापदंड एक ही बना लिया है, पैसा पैसा पैसा। जिसने पैसा कमा लिया और जिसकी दो फैक्ट्री चल रही है वो क्या है? सफल। अभी कुछ समय पहले ही देश की एक बहुत बड़ी कंपनी, बहुत बड़ा ग्रुप, उसने अपने पिता को घर से बाहर निकाल दिया। वो माता पिता किराए के मकान में रहने लगे और उनका व्यापार कितना था? दस लाख करोड़ जितना उनका व्यापार चलता था, पर बेटे ने मां बाप को निकाल दिया। और तब बुढ़ापे में मां बाप को यह एहसास होने लगा, हमने अपने बच्चे को अच्छी शिक्षा तो बहुत दिलाई पर जीवन का अच्छा ज्ञान नहीं दिला पाए। आज हम गुड हैबिट्स की तरफ बढ़ेंगे। मुझसे अगर आपको सीखना चाहें तो मैं कहूंगा अच्छी आदतों के मालिक बनो। कुछ अच्छी आदतों की चर्चा करूंगा। कुछ अच्छी आदतें ऐसी जिनका संबंध फिजिकल है, कुछ अच्छी आदतें ऐसी जिनका संबंध मेंटल है, कुछ आदतों का संबंध इमोशनल है और कुछ आदतों का संबंध स्पिरिचुअल है।
पहली आदत है फिजिकल। सबसे पहले शुरुआत यहां से करूंगा और सबसे पहले दुनिया को इस बात के लिए जागरूक करूंगा कि सबसे पहले अपनी फिजिकल संबंधी कुछ अच्छी आदतें अपने जीवन में डालो, क्योंकि आज की तारीख में दुनिया की आधी आबादी बीमार होने लग गई है। हर घर में अगर 10 मेंबर हैं तो 3 मेंबर तो दवाई खाकर ही अपना जीवन जी रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में फिजिकल रूप से अच्छी आदतें डालना पहले जरूरी है। पहली आदत है एक्सरसाइज करने की आदत। अक्सर आजकल हर आदमी ओवरवेट होता चला जा रहा है। आप समझ सकते हैं कि ओवरवेट आदमी क्यों हो रहा है? कौन बताएगा? है जी? एक ने कहा कि वो चलते फिरते खाते रहते हैं, दूसरा कह रहा है अनियमित खानपान, तीसरा कह रहा है शारीरिक कार्य हम कम करते हैं, खानपान गलत है, और हाँ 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 वो कहते हैं कि पहले लोग काफी खाते थे लेकिन मेहनत डबल करते थे, इसलिए इसलिए भूख लगती थी, खाया पिया हजम हो जाता था। वो कहते हैं पैक फूड। भाई बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे संसाधन बता दिए, बहुत सारे संसाधन बता दिए हैं कि इंसान इतना बीमार क्यों पड़ रहा है। मैं कहूंगा भाई खाते तो पहले भी थे और खाते तो अब भी हैं। मेरी मां ने मुझे बताया था कि जब तेरा जन्म हुआ था तो तेरे जन्म से 10 मिनट पहले तक मैं फुलके बना रही थी, रोटी बेल रही थी, और रोटी बेलते बेलते जब पेट में दर्द उठा और 10 मिनट में तेरा जन्म हो गया। तो आजकल जितनी भी डिलीवरी सर्जरी केस के साथ हो रही है, समझ लो ये सब उन लोगों के साथ हो रही है जिन्होंने काया बाईसा को माथे चढ़ा लिया है और काम करना बंद कर दिया है। आज की तारीख में किसी भी आदमी को जमीन पर बैठाना हो 2 घंटा तो जोर पड़ता है, कुर्सियों पर बैठाना हो तो फिर भी बैठ जाएंगे, क्योंकि बॉडी से काम करना हमने बंद कर दिया है। अब ये देखो, अभी ये बैठे हैं महानुभाव, अब इनको बैठे हुए कोई 2 घंटा हुए नहीं है, मगर बैठ नहीं पा रहे, कभी एक टांग ऊंची और एक टांग इधर से उधर, इधर से उधर, क्यों? अनबैलेंस हो रहे हैं, बॉडी अनबैलेंस। एक्सरसाइज करनी हमने बंद कर दी, काम करना हमने कम कर दिया, माथा तो खूब चल रहा है पर बॉडी नहीं चल रही है। 24 घंटे हार्ट तो चल रहा है, पर इस हार्ट को चलाने के लिए जो हाथ पांव चलने चाहिए वो हमने चलाने बंद कर दिए हैं, इसीलिए हार्ट ब्लॉकेज की समस्याएं ज्यादा बढ़ रही हैं। खाना पीना एक्स्ट्रा हो गया। साल में आदमी 150 दिन तो बाहर ही खाना खाता है, जीमण के नाम पर, शादी के नाम पर, बर्थडे के नाम पर, होटल में, रेस्टोरेंट में खाना खाने के नाम पर। तो बाहर जो खाना मिल रहा है वो घर के खाने के बनिस्पत ज्यादा गरिष्ठ होता है। काम करना कम कर दिया, भोजन हमने राजसिक और तामसिक लेना शुरू कर दिया, अब सात्विकता की संभावना कहां से लाएंगे? मैं कहूंगा एक आदत डालो और वो है एक्सरसाइज करने की आदत। डेली सुबह नियम बनाओ 30 मिनट। मैं कहूंगा ईश्वर को याद करना अच्छी आदत है, धर्म आराधना करनी अच्छी आदत है, पर शरीर को फिट रखना यह उससे भी ज्यादा जरूरी आदत है। दुखते शरीर से आप माला कैसे जप पाओगे? घुटने अंदर से हमें आकुल व्याकुल कर रहे हैं, आप मेडिटेशन कैसे कर पाओगे? तो इसलिए कहूंगा हम में से हर किसी व्यक्ति को, दुनिया के हर आदमी को प्रतिदिन कम से कम 30 मिनट घर पर जाकर के बड़े अक्षरों में लिख लीजिएगा, आज से मैं 30 मिनट सुबह सुबह एक्सरसाइज के लिए जरूर दूंगा। आप एक्सरसाइज 3 चरण में कर सकते हैं। पहला है वार्म अप, दूसरा है मूवमेंटेबल और तीसरा है स्ट्रेचिंग। वार्म अप आप भले ही सुबह घूमने के लिए चले जाइए, टहलने के लिए चले जाइए, जॉगिंग करना शुरू कर दीजिए, पीटी करना शुरू कर दीजिए, रस्सी कूद, जंपिंग, किसी भी रूप में, भले अपने घर पर ही सही, आप 5 मिनट की चहलकदमी कर लीजिए, 5 मिनट तक परेड कर लीजिए, बॉडी अपने आप हमारी वार्म अप हो जाएगी। अंदर से हमारे भीतर जो ठंडक आ गई वो सारी अपने आप निकल जाएगी, सुस्ती निकल जाएगी। जो भी आलसी लोग हैं, 2 मिनट के लिए खड़े हो जाओ और उसी समय जॉगिंग करना शुरू कर दो, आलस्य भाग जाएगी। जैसे डंडा बजाने पर सांप और बिच्छू भाग जाते हैं, वैसे ही आलस्य भी भाग जाएगी अगर 2 मिनट की हम जॉगिंग कर लेंगे तो। मूवमेंटेबल योगा करो। आप मूवमेंटेबल एक्सरसाइज करने के लिए शरीर के सूक्ष्म संधि स्थलों का व्यायाम कर सकते हैं। जैसे मान लो सूक्ष्म व्यायाम, जैसे हाथ है, हथेली को 10 बार खोला और बंद किया, 1 2 1 2 1 2। अब ये एक्सरसाइज हो रही है, ये है मूवमेंटेबल। लोग कहते हैं सब हाथों में झनझनाहट होती है, हाथों में कंपन होता है। भाई होता रहेगा, केवल दवाओं के भरोसे मत जियो, खुद अपनी बॉडी को मजबूत बनाओ और मूवमेंट करना शुरू कर दो। दिन में 5 बार करो, 25-25 दफा, एक राउंड 25 का लो और खोलो। अब देखो एक महीने में आपके सारे कंपन ठीक होते हैं या नहीं होते। अब जैसे ये लो, दूसरा मूवमेंट, तीसरा मूवमेंट, ये क्या है? ये बॉडी अपने आप अंदर से फिट हो रही है, अपने आप अंदर के जो नेगेटिव टिश्यू हैं वो हट रहे हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता हमारी अपने आप बढ़ रही है। हम्म? ये सब क्रियाएं हैं। मूवमेंटेबल योगा करो। शरीर के 10 मूवमेंट हैं। पहले 4 पांव के, 4 हाथ के, एक गर्दन का और एक मेरुदंड का। तो जैसे पांव के 4 मूवमेंट, अंगुलियों का नंबर 1, नंबर 2 टखना, नंबर 3 घुटने, नंबर 4 कुल्हा। तो 4 मूवमेंट के एक्सरसाइज करो। फिर 4 हाथों के मूवमेंट, जोड़, अंगुलियां, कलई, कोहनी, कंधा। नौवां जोड़ है गर्दन, तो गर्दन को सीधी दिशा की तरफ सामने झुकाओ, फिर पीछे ले जाओ, वापस सीधा करो, फिर दूसरी बार नीचे झुको, वापस सीधे हो और पीछे जाने दो गर्दन को। 10 बार ये क्रिया करो, सर्वाइकल प्रॉब्लम जड़ से खत्म होगी, गर्दन दर्द निश्चित तौर पर ठीक होगा। गर्दन को राइट लेफ्ट घुमाओ। और उसके बाद आजकल जो कमर दर्द की समस्या रहती है उसके लिए जरूरी है कि हम लोग मेरुदंड का मूवमेंटेबल योग अवश्य करें। और उसका तरीका है, सीधे बैठो, दोनों घुटने मोड़ो, दोनों हाथों को पीछे रखो, हम्म? और अब क्या करो, घुटने से घुटना सटा करके घुटनों को जाने दो राइट साइड में और गर्दन को जाने दो लेफ्ट साइड में। अब पोजीशन चेंज करो, दोनों घुटनों को जाने दो लेफ्ट साइड में और गर्दन जाने दो राइट साइड में। यह है मेरुदंड को लचीला बनाने का तरीका।
भाई साहब, जब डॉक्टर आपको सुझाव दे देंगे कि वहां जाइए और फिजियोथेरेपी करा के आइए, तो आप तीन सौ रुपया पर डे का देंगे और पंद्रह मिनट में वो आपके छुट्टी कर देगा। डॉक्टर आपको पैसा लेके ज्ञान दे रहा है तब तो लोग उसे महत्व दे रहे हैं, और गुरुजन आपको निःशुल्क आपको फिजियोथेरेपी करने के कह रहे हैं तो अपन कहते हैं ठीक है यार, कर लेंगे यार। फोकट की चीज की वैल्यू नहीं करते हैं लोग। मेरे भाई, शरीर के साथ एक्सरसाइज को जरूर जोड़ो। फिजिकल रूप में एक अच्छी आदत डालो कि मैं वार्म अप, मोमेंटेबल, स्ट्रेचिंग, और स्ट्रेचिंग योगा करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है सूर्य नमस्कार करो। सूर्य नमस्कार की बारह मुद्राएं वो हमारी पूरी बॉडी को स्ट्रेच कर देती है, सारी नसों को खिंचाव देकर के और अंदर से ताकत देना शुरू कर देती है।